नमस्कार, Saurabh Dwivedi नाम है हमारा और आप देखना शुरू कर चुके हैं Lallantop Show. 2022 का आखिरी सप्ताह चल रहा है और इस आखिरी हफ्ते का इस्तेमाल हम करेंगे हिसाब किताब के लिए कि भारत के पांच बड़े मोर्चे रक्षा, वित्त, विदेश नीति, गृह और राजनीति की दुनिया में 2022 कैसा रहा। तो Lallantop Show पेश है अपने ईयर एंडर्स की पांच एपिसोड्स वाली खास पेशकश के साथ। आज पहली किस्त समर्पित है देश के रखवालों को। हम जानेंगे कि सेना, सैनिक सुधार और हथियारों की खरीद जैसे विषयों पर भारत सरकार का प्रदर्शन कैसा रहा। तो शुरू करते हैं Lallantop Show. सबसे पहले बात वास्तविक नियंत्रण रेखा यानी line of actual control LAC की, चीन के साथ इस पर चल रहे विवाद की। उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध को 2022 में 60 साल पूरे हो गए, लेकिन दो देशों के बीच सीमा विवाद सुलझने के बजाय उलझता ही जा रहा है। बीते दो वर्षों से गलवान की बात कर रहे देश को इस साल एक नया कीवर्ड मिल गया, तवांग। लेकिन तवांग दिसंबर की घटना है, पूरे बरस क्या हुआ? 2022 को लद्दाख में जारी मोर्चेबंदी विरासत में मिली थी। दोनों देशों की सेनाएं पूरे पूर्वी लद्दाख में आमने सामने खड़ी थी और आमने सामने को आप मुहावरा भर मत मानिए, दोनों तरफ से सैनिकों ने अग्रिम चौकियां वास्तव में इतने करीब बना ली थी कि वे एक दूसरे की आवाजें सुन लेते थे। गलवान घाटी के संघर्ष के बाद अब यह तय था कि लद्दाख में भारत और चीन के सैनिक दोबारा भिड़ सकते हैं और जब भिड़े तो सिर्फ मुक्के और लाठियां ही नहीं चलेंगी, ये भी तय था। सो अनहोनी से बचने के लिए भारत का फोकस रहा एक शब्द पर, डिसएंगेजमेंट, यानी दोनों पक्षों के सैनिक जो एक दूसरे की तरफ बंदूक ताने हुए तैनात हैं वो पीछे हटें। 2020 और 2021 में पेंगोंग सो उत्तर, पेंगोंग सो दक्षिण, गोगरा पोस्ट और गलवान जैसी जगहों पर डिसएंगेजमेंट पूरा हो गया था। इसके बाद से लगातार कोर कमांडर स्तर की बैठकें हो रही थी, लेकिन बाकी जगहों पर डिसएंगेजमेंट का रास्ता खुल नहीं रहा था। लोग पूछने लगे कि जब बैठकों से कुछ हासिल नहीं हो रहा तब दुश्मन के साथ मेज पर बैठना ही क्यों है? और ये कहने भी लगे कि एलएसी पर जो होना है वो कोर कमांडर स्तर की बैठक में आने वाले पे ग्रेड से ऊपर की बात है, क्योंकि अगस्त 2021 में गोगरा पोस्ट यानी पेट्रोल पॉइंट 17 ए पर हुए डिसएंगेजमेंट के बाद से कोई सफलता हाथ नहीं लग रही थी। एक तरफ आलोचना ये सब चलती रही, दूसरी तरफ बैठकें भी। विदेश मंत्रालय और प्रधानमंत्री कार्यालय अपने स्तर पर चीन से कभी प्रत्यक्ष या परोक्ष संपर्क साधते रहे, जिसकी बात हम आने वाले दिनों में तब विस्तार से करेंगे जब आपसे भारत की विदेश नीति पर चर्चा होगी। और इन सारे प्रयासों का फल कब दिखा? 8 सितंबर 2022 को जब पेट्रोल पॉइंट 15 यानी हॉट स्प्रिंग्स पर डिसएंगेजमेंट शुरू हुआ। चीन यहां से पीछे हटने को कतई राजी नहीं था, क्योंकि यहां का भूगोल भारत के पाले में था। यहां से लौटने के बाद दोबारा आने या हमला करने में चीन की फौज को बहुत नुकसान उठाना पड़ता। लेकिन आखिरकार दोनों सेनाएं हॉट स्प्रिंग से पीछे हट गईं। इसी के साथ उन सभी जगहों पर डिसएंगेजमेंट पूरा हो गया जहां अप्रैल 2020 में दोनों सेनाएं आमने सामने आई थी।
सितंबर में 2022 में प्रधानमंत्री मोदी उज्बेकिस्तान गए और वहां उन्होंने शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन यानी एससीओ की बैठक में हिस्सा लिया। यहां चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग भी अपने प्रतिनिधिमंडल के साथ आए थे। इसीलिए हॉट स्प्रिंग्स की डिसएंगेजमेंट को दोनों देशों के नेताओं की या अधिकारियों की संभावित बैठक के लिए माहौल तैयार करने की कोशिश की तरह भी देखा गया। ये मुलाकात अंततः नहीं हुई, लेकिन ऐसे मंचों पर नेताओं की मुलाकातों की संभावना ही अगर सुलह का कोई रास्ता खोले तो इसमें कोई बुराई नहीं है। दर्शक ध्यान दें, डिसएंगेजमेंट का मतलब ये कतई नहीं होता कि पूरी फौज ही वापस आ गई। हुआ बस ये कि सैनिक एक दूसरे को एंगेज नहीं कर रहे, थोड़ा पीछे आ गए हैं। बाकी तैनाती पूरे लद्दाख में जस की तस है। अप्रैल 2020 की तुलना में भारत ने लद्दाख में अपनी तैनाती को दोगुना कर रखा है। 40 से साठ हजार अतिरिक्त भारतीय जवान सिर्फ वेस्टर्न सेक्टर यानी लद्दाख में तैनात किए गए हैं। इनकी वापसी कब होगी, ये जवाब किसी के पास नहीं है। दो और बड़े सवाल बाकी हैं। सरकार ये मानने को तैयार नहीं कि उसने लद्दाख में जमीन खोई है, लेकिन कई रक्षा पत्रकार मानते हैं कि लद्दाख में जिस तरह दोनों सेनाएं पीछे हटी उसमें भारत का नुकसान ज्यादा हुआ। जिन पेट्रोल पॉइंट्स की पहचान खुद सरकार ने की थी और सेना को वहां जाकर गश्त करने के निर्देश दिए थे, वहां हम अब नहीं जा पा रहे। साल खत्म होते होते चीन ने एलएसी पर फिर अपनी हरकतें दोहराई, इस बार अरुणाचल प्रदेश के तवांग में। तवांग के यांगतजे इलाके में चीनी सैनिक एक सत्रह हजार फीट ऊंची चोटी पर जाकर बैठना चाहते थे ताकि वहां से भारतीय फौज की निगरानी कर सकें, लेकिन फौज ने इस कदम को भांप लिया और जब चीनी आए तो उन्हें तत्परता से खदेड़ दिया। ये अच्छी बात थी कि इसमें किसी सैनिक की जान नहीं गई, कुछ सैनिक जख्मी हुए हैं। गलवान के बाद हुई गलती को न दोहराते हुए भारत ने इस बार सूचनाओं का ठीक प्रबंधन किया, लेकिन इस बात का जिक्र भी करना जरूरी है कि रक्षा मंत्रालय ने तब तक इन घटनाओं के बारे में देश को नहीं बताया जब तक स्टोरी मीडिया में ब्रेक नहीं हो गई। सुनिए रक्षा विशेषज्ञ इस पर क्या सोचते हैं।
जी देखिए, स्टेटस को एंटी ये साफ जाहिर है नहीं अचीव हुआ है। चाइना ने जहां उन्होंने मेरे ख्याल में कैलकुलेशन करके वो आए थे कि हम इतने जगहों में जाएंगे और इतने जगहों से वापस आएंगे और जो बाकी है वो हमारा नेट गेन हो गया है। तो इस सोच से उन्होंने डेपसांग के एरिया में तकरीबन 15-16 किलोमीटर की टेरिटरी उन्होंने अपने पास रखी हुई है। गलवान में थोड़ा सा टेरिटरी उन्होंने अपने पास रखा है। हॉट स्प्रिंग्स गोगरा में 1-2 किलोमीटर है। और फिर दूसरा जहाँ पे बड़ी बड़ा नुकसान हुआ है भारत का वो है पैंगोंग लेक के सेक्टर में, जहाँ पे उन्होंने तकरीबन एट किलोमीटर आठ किलोमीटर की टेरिटरी पकड़ रखी है और वो छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। तो ये जो है इनका नतीजा ये है कि भारत ने काफ़ी टेरिटरी जो है खो बैठी है और इससे हमारा नुकसान हुआ है।
एलएसी के संदर्भ में सैनिक झड़प से ज्यादा गंभीर समस्या है चीन द्वारा लगातार किया जा रहा अतिक्रमण। अरुणाचल प्रदेश के जिस इलाके को दोनों पक्ष विवादित मानते हैं वो वहां गांव बनाता जा रहा है। डोकलाम में जहां 2017 में हमने उसे रोक लिया था, वहां आज उसने एक नहीं कई गांव बना लिए। पूर्वी लद्दाख में भी चीन ने सड़कों और पुलों का जाल बिछाना बंद नहीं किया। ये बात सही है कि ये निर्माण विवादित इलाके में हो रहे हैं और विवाद भविष्य में सुलझाया जाएगा, लेकिन सतत निर्माण चीन का नियंत्रण और दावा दोनों मजबूत करते जा रहे हैं और इसे बदलना समय के साथ मुश्किल हो जाएगा। सुनिए।
देखिए, एक तरफ से अगर देखा जाए तो दोनों मिलिट्रीज जो हैं, भारत का और चीन की, वो डायलॉग में एंगेज्ड हैं, बड़े टॉक्स हुए हैं सीनियर कमांडर्स के बीच में, और ये एक हेल्दी बात है। दो मिलिट्रीज जो कांटेक्ट में होते हैं उन, उनका बातचीत करना बहुत ज़रूरी है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि चाइना अपने कुछ नतीजों पे पहुंचा हुआ है और वहां से हटने के लिए तैयार नहीं है। उनका सोचना ये है कि बॉर्डर के, के Defence का हमने स्ट्रेंथन करना है और तगड़ा बनाना है, और उन्होंने ये तरीका निकाला हुआ है कि जितने ये ग्रेजियर्स होते हैं जो अपने याक और गाय बैल जो है लेके ऊंचे पास्चर्स पे जाते हैं, और उनको एक किस्म से मिलिटराइज कर रखा है। उनको मॉडल विलेजेस में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के पास ठहरा दिया है और वहां पे वो एक किस्म से अर्ली वार्निंग का काम करते हैं। तो ये प्रॉब्लम ये है कि हम जो है अपने ग्रेजियर्स के साथ ये नहीं करते हैं, अपने ग्रेजियर्स को अपने मर्जी के मुताबिक चराने देते हैं। अपने फ्लॉक्स जो हैं लाइन ऑफ कंट्रोल पे जब गर्मी का मौसम आता है तब वो लेके जाते हैं, सर्दी जब आने लगती है तो वापस आ जाते हैं। तो एक किस्म से जो है चाइना ने अपने पॉपुलेशन को, बॉर्डर पॉपुलेशन को मिलिटराइज कर रखा है और इससे उसको काफी एडवांटेज।
कुल मिलाकर चीन 2023 में भी भारत की सबसे बड़ी रक्षा चुनौती बना रहेगा। पाकिस्तान, हमारा पश्चिमी पड़ोसी, इस साल सैनिक मोर्चे पर कुछ शांत रहा। नियंत्रण रेखा एलओसी पर कमोबेश शांति रही और इसके चलते सेना बाकी सामरिक विषयों पर ध्यान दे पाई। ये बात वैसे पाकिस्तान समर्थित आतंकवाद को लेकर नहीं कही जा सकती, वो जम्मू कश्मीर में बदस्तूर जारी है। पाकिस्तान पर ज़्यादा बात हम अपने उस एपिसोड में भी करेंगे जिसमें अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भारत के प्रदर्शन की चर्चा होगी। पाकिस्तान से सटे मोर्चे पर सैनिक शांति पर विशेषज्ञ क्या सोचते हैं, सुनिए।
देखिए, जो जो पाकिस्तान की हरकत हुई है जो पाकिस्तान का एक्शन हुआ है सीज फायर को कॉल करने में और उसके बाद में सीज फायर को इम्प्लीमेंट करने में, ये मैं बहुत खुश हूँ देख के और मैं कहता हूँ पाकिस्तान को शाबाशी मिलनी चाहिए इसके लिए। कईयों की सोच ये रही है कि जब चीन कुछ जो है, चीन के साथ सामना होगा भारत का, तो पाकिस्तान फौरन एडवांटेज लेके अपनी तरफ से जो कार्रवाई करनी है, चाहे घुसपैठियों को अंदर घुसाना या अपने खुद के फोर्सेस को, के, के पोजीशंस को बढ़ाना, ये पाकिस्तान ने नहीं किया है। और इसकी वजह से भारत एक और बहुत इम्पोर्टेंट कदम ले पाया है, और वो है कि तकरीबन चार या पांच डिविजन्स वो पाकिस्तान के फ्रंट से लेकर चाइना के फ्रंट पर ट्रांसफर कर चुका है। तो इससे जो है, जो हमारा, जो हम कहते आए हैं कि हमारा नंबर वन दुश्मन जो है चीन है, ना कि पाकिस्तान, ये अभी एक ये कदम, ये डिविजन्स को ट्रांसफर करके इस कदम से हमने इस पे ठोस एक्शन लिया है। ये नहीं पॉसिबल होता अगर पाकिस्तान कोऑपरेट नहीं करता। तो ये जो है एक बहुत बड़ी बात है, अच्छी बात है, और हम सोचते हैं कि ये जो है इंडियन सीनियर कमांडर्स की ओर से जो डायलॉग होता है पाकिस्तान के साथ, उसमें उनको ये जो है अपना अप्रिसिएशन कन्वे करना चाहिए।
एक चीज जिसके लिए आलोचक भी Narendra Modi सरकार की तारीफ करते हैं वो हैं ऐसे सैन्य सुधार जो दशकों से लंबित थे। रिफॉर्म एजेंडा इस साल भी अमल में लाया गया। बीते साल का बड़ा सुधार था ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड यानी ओएफबी का निगमीकरण या कॉर्पोरेटाइजेशन। इस साल का बड़ा सुधार था अग्निपथ। कोरोना काल में सेना के तीनों अंगों में भर्तियां स्थगित हो गई थी, कारण दिया गया संक्रमण। लेकिन यूपी चुनाव आते आते युवाओं का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया। वो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की रैलियों में पूछने लगे कि भर्ती खुलेगी कब, और जवाब होता जल्द। लेकिन जब भर्ती खुलने का ऐलान हुआ तो बवाल कट गया। सेना के तीनों अंगों में जवानों की भर्ती के लिए अग्निपथ योजना का ऐलान हुआ, जिसमें पहले चार साल एक कॉन्ट्रैक्ट की तरह होंगे। इसके बाद पच्चीस फीसदी तक अग्निवीरों को प्रदर्शन के आधार पर स्थायी भर्ती मिलेगी। अग्निपथ का भारी विरोध हुआ, युवाओं ने ट्रेन फूंक दी। रक्षा विशेषज्ञों ने कहा इससे सैन्य तैयारियों पर असर पड़ेगा, लेकिन तमाम विरोधों को दरकिनार करते हुए सरकार ने इसे लागू कर ही दिया। लेकिन अग्निपथ का विरोध ही हुआ, ये कहना सही नहीं। ये सब देख रहे थे कि थल सेना में हमारी जरूरत से कहीं अधिक सैनिक हैं और रक्षा बजट में पेंशन का हिस्सा बढ़ता जा रहा था। सरकार ने अपनी ओर से ये नहीं कहा, लेकिन फोर्स रैशनलाइजेशन के पैरोकारों ने कहा कि अग्निपथ सही दिशा में उठाया गया कदम है। युवा मायूस जरूर हैं, लेकिन अग्निपथ के माध्यम से हो रही भर्तियों में बढ़ चढ़कर हिस्सा भी ले रहे हैं। अग्निपथ को सरकार ने रक्षा मंत्रालय द्वारा सुझाया सुधार बताया, लेकिन एक सुधार ऐसा भी था जो रक्षा मंत्रालय के बाहर से आया, या कहें रक्षा मंत्रालय के विरोध के बावजूद आया और सरकार को उसे लागू करना पड़ा। सभी ने सुप्रीम कोर्ट की तारीफ की जब न्यायालय ने अगस्त 2021 में आदेश दिया कि राष्ट्रीय रक्षा अकादमी एनडीए और नौसेना अकादमी में लड़कियों को भी दाखिला मिलेगा।
ये सुधार इस साल लागू हो गया और लड़कियों की ट्रेनिंग शुरू भी हो गई। लेकिन भर्तियों में सुधार पर सुधार कर रही सरकार एक मोर्चे पर पिछड़ती नजर आई, सीडीएस की नियुक्ति और थिएटराइजेशन। दिसंबर में पहले सीडीएस जनरल बिपिन रावत की एक दुर्घटना में मृत्यु हो गई थी पिछले बरस। जनरल रावत पर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी थी, भारत की तीनों सेनाओं के अंगों को मिलाकर थिएटर कमांड बनाना, यानी ऐसी सैनिक टुकड़ियां जिसमें सेना के तीनों अंग शामिल हों, जिसका फोकस एरिया स्पष्ट हो। मिसाल के लिए मैरीटाइम थिएटर कमांड का काम होता देश की समुद्री सीमाओं की रक्षा। लेकिन जनरल रावत की असमय मृत्यु के बाद सब ठहर गया। जो सरकार ये कहते नहीं थकती थी कि सीडीएस के पास बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, वो 10 महीने तक जनरल रावत का उत्तराधिकारी ही नहीं खोज पाई। कभी खबर आती कि सीडीएस पद के लिए इनका नाम आगे चल रहा है, तो कभी खबर आती कि नियुक्ति के नियम ही बदल दिए गए। फिर 30 सितंबर को जाकर जनरल अनिल चौहान ने दूसरे सीडीएस के रूप में कार्यभार संभाला। इस वक्त में थिएटराइजेशन को लेकर वायुसेना की चिंताओं का पूरी तरह निराकरण हुआ हो, ऐसा भी नहीं, तो बात अधर में लटकी हुई है। सैनिक सुधारों को लेकर क्या सोचते हैं विशेषज्ञ, सुनिए।
मेरे नज़रिए में ये रिफॉर्म्स हैं और ये ज़रूरी रिफॉर्म्स हैं और गवर्नमेंट को जो है शाबाशी मिलनी चाहिए इन रिफॉर्म्स को आगे लेके जाने की। लेकिन ये रिफॉर्म्स जैसे कि आपने अभी बताया था पूरी तरीके से इम्प्लीमेंट नहीं हुए हैं। हाफ हार्टेड सा एक इनिशिएटिव लिया गया है और इससे जो है काम नहीं बनने वाला है। और इसमें सिर्फ सरकार की गलती है और किसी की गलती नहीं हो सकती है। जो पिछले सीडीएस थे रिस्पेक्टेड जनरल रावत साहब, उनका देहांत जो है आठ आठ दिसंबर पिछले साल हुआ था। अभी जो है ट्वेंटी नाइन्थ सितंबर में पूरे दस महीने ले लग गए नेक्स्ट सीडीएस को अपॉइंट करने में। क्या वजह हो सकती है इसकी? सिर्फ जो है आ, सरकार की तरफ से जो है केयरलेसनेस मैं कहता हूँ एक किस्म से होगा। तो उन्होंने सरकार ने जो है इस मामले में आ, वो फुर्ती नहीं दिखाई जो जो हम उम्मीद करते हैं। तो जो रिफॉर्म्स वगैरह हुए हैं बहुत अच्छे हुए हैं, आगे लेके जाना ज़रूरी है और जो सीडीएस अभी अपॉइंट हो चुके हैं हम उम्मीद करते हैं कि जो रिफॉर्म्स जो हैं आगे बढ़ेंगे।
अब आगे की बात, हमारे सैनिकों में साहस या ट्रेनिंग की तो कोई कमी नहीं है। अब जरूरी है कि इन्हें लड़ाई के लिए सही हथियार भी मिले। इस लिहाज से 2022 एक अच्छा साल रहा। अप्रैल 2020 में चीन के साथ गुत्थम गुत्था शुरू होने के बाद से भारत में रक्षा खरीद को थोड़ी गति मिल गई थी। हमने थोड़ी गति इसलिए कहा क्योंकि रक्षा खरीद के मामले में चक्की बहुत महीन पीसती है। एक रक्षा खरीद को पूरा होते होते दशक भी लग जाता है, इसीलिए गति मिली पर थोड़ी। रक्षा खरीद की दुनिया में 2022 का कीवर्ड रहा आत्मनिर्भरता, और इसका सबसे बड़ा उदाहरण था आईएनएस विक्रांत। आईएनएस विक्रांत भारत का पहला स्वदेशी विमानवाहक जहाज है। 2 सितंबर 2022 को जब प्रधानमंत्री मोदी ने इसे राष्ट्र को समर्पित किया, तब भारत उन चुनिंदा देशों में शामिल हो गया जो विमान वाहक पोत को खुद डिजाइन कर सकते हैं और बनाकर लॉन्च कर सकते हैं। इस उपलब्धि की बधाई प्रधानमंत्री मोदी के साथ साथ दो और पूर्व प्रधानमंत्रियों को दी जानी चाहिए जो इस प्रोजेक्ट से जुड़े रहे, अटल बिहारी वाजपेयी और डॉक्टर मनमोहन सिंह। फिलहाल आईएनएस विक्रांत को रूस से आने वाले एविएशन कॉम्प्लेक्स का इंतजार है। सादी भाषा में कहें तो जहाज बन चुका है, उस पर एयरफोर्स स्टेशन लगाया जाना है। विक्रांत को अपने लिए लड़ाकू विमानों का भी इंतजार है। अब ये लगभग तय है कि विक्रांत के लिए फ्रांस के दासों से रफाल एम विमान लिए जाएंगे। नौसेना सत्तावन लड़ाकू विमान लेना चाहती थी, लेकिन पहले लगभग 24 विमान ही लिए जाएंगे। अभी इन विमानों के लिए ठेका नहीं दिया गया है और राह लंबी है। अगर वास्तव में विक्रांत के लिए रफाल ही लिया गया तो उन्हें विक्रांत से उड़ान भरने में कम से कम दो साल लगेंगे। विक्रांत का निर्माण पूरा होने को है तो नौसेना अगले एयरक्राफ्ट कैरियर पर भी विचार कर रही है। पहले नौसेना एक बड़ा और बेहतर एयरक्राफ्ट कैरियर चाहती थी, लेकिन सरकार संकेत दे रही थी कि बजट सीमित है और नौसेना को पनडुब्बियों पर विचार करना चाहिए। पूर्व सीडीएस जनरल रावत ये सार्वजनिक रूप से कहते भी थे। नौसेना ने अब बड़े और बेहतर की जगह विक्रांत जैसे ही एक और एयरक्राफ्ट कैरियर की बात शुरू की है। सरकार अब भी पनडुब्बियों के पक्ष में ही नजर आ रही है, लेकिन नजर आने और काम करने में फर्क है। नौसेना से यह तो कहा जा रहा है कि वो पनडुब्बियों पर फोकस करे, लेकिन पनडुब्बियां नौसेना को मिल नहीं रही। 2017 में नौसेना को 6 स्कॉर्पियन पनडुब्बियों की डिलीवरी शुरू हुई, जो 2023 में पूरी हो जाएगी। अक्टूबर 2005 के बाद से नौसेना के लिए एक भी नई पनडुब्बी का ऑर्डर नहीं दिया गया है और ये सभी के लिए चिंता की बात होनी चाहिए। जो हाल पनडुब्बियों का है वही लड़ाकू विमानों का भी है। वायुसेना चाहती है कि तेजस मार्क वन ए की डिलीवरी तेजी से हो, फिर वो रफाल जैसे आधुनिक विमानों के और स्क्वाड्रन भी चाहती है जिन पर सरकार ने इस साल भी फैसला नहीं लिया। लेकिन इतना जरूर हुआ कि सरकार ने तेजस मार्क टू के डेवलपमेंट के लिए फंड रिलीज कर दिया। इसका मतलब भारत अपने स्वदेशी लड़ाकू विमान का एक उन्नत संस्करण बनाने जा रहा है, जो कि अच्छी बात है। वायुसेना बस ये चाहती है कि स्वदेशी पर जोर के साथ साथ उसे कुछ उन्नत तकनीक वाले विमान आयात भी करने दिए जाएं। लेकिन वायुसेना नए नवेले प्रचंड हेलीकॉप्टर से बहुत खुश है, जो इसी साल अक्टूबर में वायुसेना में शामिल हुआ। इस हेलीकॉप्टर ने विधिवत रूप से शामिल होने से पहले ही लद्दाख में बढ़िया प्रदर्शन भी दिखाया था। थल सेना के लिए रक्षा खरीद के लिहाज से यह साल अच्छा रहा। जवानों के लिए गोली रोकने वाली बैलिस्टिक हेलमेट्स की खरीद को हाल ही में मंजूरी मिल गई। लद्दाख के ऊंचे मैदानों पर तैनात करने के लिए हल्के टैंकों को मंजूरी मिली। के नाइन वज्र यानी वो तोप जिसे चीन से निपटने के लिए लद्दाख में तैनात किया गया, उसने बेहतरीन प्रदर्शन किया। और इसी साल ये भी तय हुआ कि हम और के नाइन वज्र लेंगे, वो भी एक भारतीय कंपनी एल एन टी से। ये संभव है कि सेना के लिए एक ऐसी तोप भी ली जाए जिसे डीआरडीओ, टाटा और कल्याणी ने मिलकर बनाया। इस तोप का नाम है ए टी ए जी एस। इस साल 26 जनवरी को इसी तोप से सलामी भी दी गई थी, लेकिन इसका ऑर्डर अभी तक नहीं दिया गया। विशेषज्ञ रक्षा खरीद को लेकर क्या राय रखते हैं, सुनिए।
देखिए, साल 2022 में जो तीन सबसे बड़े प्लेटफॉर्म भारतीय सेना को मिले हैं, उनमें से एक आईएनएस विक्रांत है, जो कि भारत का पहला इंडिजिनस एयरक्राफ्ट कैरियर है। इसके कमीशनिंग के लिए प्रधानमंत्री खुद गए थे कोची में। मैं खुद वहाँ पर था जब इसकी कमीशनिंग हुई और बहुत बड़ी उपलब्धि थी भारतीय नौसेना के लिए। और अब भारतीय नौसेना के पास एक साथ दो एयरक्राफ्ट कैरियर हमेशा फंक्शनल रहेंगे। तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ है क्योंकि एक एयरक्राफ्ट कैरियर जो है काफ़ी महीने कई बार रिपेयर्स में रहता है, मेंटेनेंस में रहता है। तो इसके चलते अगर सिर्फ एक एयरक्राफ्ट कैरियर हो तो ऑपरेशंस में काफ़ी दिक्कत आ सकती है। अब क्योंकि दो हैं तो मतलब एक हमेशा फंक्शनल रहेगा, एक अगर मेंटेनेंस में भी है तो कोई दिक्कत नहीं है। भारतीय नौसेना चाहती है कि तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर भी उन्हें जल्द मिले, इसके लिए बातचीत चल रही है। जो दूसरा बड़ा प्लेटफॉर्म मिला वो इंडियन एयरफोर्स को मिला, S four hundred missile system. ये एक एयर Defence सिस्टम है और रशिया से ये लाया गया है। इसकी एक यूनिट डिप्लॉय भी हो गई है, दूसरी यूनिट के भी जल्दी आने की बात है। तो फिर से भारत की रक्षा के लिए, डिफेंसेस के लिए बहुत अहम इंडक्शन है। इसके अलावा L C H Prachand light combat helicopter, यानी कि ऐसा हेलीकॉप्टर जो फिर से भारत में बना हुआ है, पूरी तरह से इंडिजिनस है, इसका इंडक्शन हुआ, इसकी कमीशनिंग हुई भारतीय वायुसेना में भी और साथ ही साथ भारतीय सेना को भी, इंडियन आर्मी को भी जो है ये हेलीकॉप्टर मिले और इनको ऑलरेडी डिप्लॉय भी कर दिया गया है मीसामारी में, असम में, जो कि अरुणाचल के बेहद नज़दीक है। ऐसा पहली बार होगा कि भारत में एक ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट जो कि एयरफोर्स इस्तेमाल करेगा वो भारत में ही बनेगा। तो आने वाले सालों में उस पर भी नज़रें ज़रूर रहेंगी, भारत का अपना ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट।
भारत दुनिया का सबसे बड़ा हथियार आयातक है, ये आपने कई बार सुना होगा। हम कभी रूस से तो कभी अमेरिका से तो कभी यूरोप से हथियार आयात करते थे। 2022 में भारत ने इस टैग को मिटाने की कोशिश की। नवंबर 2022 में पहली बार एक भारतीय कंपनी भारत फोर्ज ने हावित्जर तोपों के निर्यात का कॉन्ट्रैक्ट जीता। इससे पहले सितंबर में भारत ने आर्मेनिया की सेना को पिनाका रॉकेट्स देने का कॉन्ट्रैक्ट भी जीता। इस रॉकेट को सरकार और प्राइवेट सेक्टर मिलकर बनाते हैं, तो सरकार भी खुश और इंडस्ट्री भी। लेकिन सबसे बड़ी सफलता मिली थी जनवरी 2022 में, जब यह तय हुआ कि भारत फिलीपींस को ब्रह्मोस मिसाइल का निर्यात करेगा। तोपें और रॉकेट्स का निर्यात अगर उपलब्धि है तो मिसाइल का मिसाइल का निर्यात बहुत बड़ी उपलब्धि, जिसके लिए ब्रह्मोस कॉरपोरेशन में काम कर रहे भारतीय वैज्ञानिक और फिलीपींस में तैनात भारतीय डिप्लोमेट्स बधाई के पात्र हैं।
इन तीनों ठेकों के मूल्य हजारों करोड़ में है, लेकिन हमारा असली हासिल है भारत की विशेषज्ञता और गुणवत्ता पर दुनिया का भरोसा। ये एक्सपोर्ट ऑर्डर मिल रहे हैं क्योंकि भारत ने रिसर्च एंड डेवलपमेंट का काम नहीं रोका। तेजस मार्क टू के लिए मिले बजट के बारे में हमने आपको बता दिया। दूसरी तरफ लगातार नए हथियारों और मिसाइलों की टेस्टिंग चल रही है। इसी हफ्ते रक्षा मंत्रालय ने 120 प्रलय मिसाइलों का ऑर्डर दिया। ये मिसाइल महज चार साल में बना ली गई और इसका ऑर्डर भी दे दिया गया। ये मिसाइल 500 किलोमीटर तक मार कर सकती है और हवा में रास्ता भी बदल सकती है। 15 दिसंबर 2022 को भारत ने अग्नि पांच मिसाइल का भी पहला ऐसा परीक्षण किया जो उसकी साढ़े पांच हजार किलोमीटर की पूरी रेंज तक हुआ। पूरी दुनिया ने रात के आसमान में भारत की उस मिसाइल को उड़ते देखा जो परमाणु हमले का जवाब देने के काम आएगी। परमाणु हमले के जवाब की बात चली तो आईएनएस अरिघात की बात किए बिना ये पूरी नहीं होगी। इस साल इस खुफिया पनडुब्बी के ट्रायल्स पूरे हो गए। इसकी कोई तस्वीर कहीं भी मौजूद नहीं है क्योंकि इस पनडुब्बी का काम ही है तब तक छिपे रहना जब तक हमारा दुश्मन कोई गुस्ताखी ना कर दे। अगर भारत पर परमाणु हमला होता है तो हम आईएनएस अरिहंत और अरिघात जैसी पनडुब्बियों से ही जवाब देंगे। इसी साल अक्टूबर 2022 में पहली बार आईएनएस अरिहंत ने पानी के भीतर से एक परमाणु मिसाइल दागी और इस टेस्ट को भारत ने प्रचारित भी किया। तो कुल मिलाकर ये कि लेखा जोखा है 2022 में हमारे रखवालों का और इससे जुड़े मोर्चेदारों का। अगर आपकी इस विषय में दिलचस्पी है तो आपको Lallantop का वीकली शो Rakhwale जरूर देखना चाहिए, जिसे हमारे साथी और इस शो के प्रोड्यूसर निखिल बाठ प्रस्तुत करते हैं। Lallantop Show की आगे आने वाली किश्तों में हम आपको बताएंगे गृह, वित्त, विदेश मामले और देश की राजनीति में 2022 कैसा रहा भारत के लिए, हमारे देश के लिए। ये थी आज की बड़ी खबर। अब गौर करते हैं सुर्खियों पर। पहली सुर्खी का संबंध 3250 करोड़ के ICICI bank loan fraud case से है। सीबीआई ने इस मामले में आज यानी 26 दिसंबर को वीडियोकॉन के मालिक वेणुगोपाल धूत को गिरफ्तार कर लिया। इससे केस में आईसीआईसीआई बैंक की पूर्व एमडी चंदा कोचर और उनके पति दीपक कोचर, उनकी पहले ही इस केस में गिरफ्तारी हो चुकी है। अब संक्षेप में मामला जान लीजिए। शुरुआत हुई साल 2012 में। उस समय आईसीआईसीआई बैंक की कमान बैंक की तत्कालीन एमडी चंदा कोचर के हाथ में थी। कोचर पर नियमों की अनदेखी कर वीडियोकॉन समूह के मालिक वेणुगोपाल धूत को निजी रूप से फायदा पहुंचाने का आरोप लगा। नियमों के विरुद्ध जाकर कंपनी को बैंक ने लोन दिया। दरअसल वीडियोकॉन समूह के मालिक वेणुगोपाल धूत ने 20 अलग-अलग बैंकों से कुल चालीस हजार करोड़ का कर्ज लिया। इसमें आईसीआईसीआई बैंक से मिला 3,250 करोड़ रुपए का लोन शामिल है। 2022 में वीडियोकॉन ग्रुप की कंपनियों के छह अकाउंट के बकाया को डोमेस्टिक डेट रिफाइनेंसिंग के तहत स्वीकृत एक करोड़ रुपए के लोन में एडजस्ट किया गया। सीबीआई ने बताया कि 2022 में 2012 में दिए गए 3250 करोड़ के इस लोन में से 2810 करोड़ रुपए यानी करीब 46 फीसदी कर्ज नहीं चुकाया गया। वीडियोकॉन और उसकी ग्रुप कंपनियों के खातों को जून 2017 में एनपीए यानी नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स घोषित कर दिया गया। एनपीए घोषित होने पर पैसा वापस आने की उम्मीद ना के बराबर हो जाती है, जिससे बैंक को भारी नुकसान हुआ। अगर आप इस केस का तिया पांचा बारीकी से समझना चाहते हैं तो हमारे खास शो खर्चा पानी का आज का एपिसोड जरूर देखें। इसका लिंक आपको शो के आज के Lallantop Show के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। विस्तार से बात हुई है। दूसरी सुर्खी दिल्ली के मेजर ध्यानचंद स्टेडियम से आई। गुरु गोविंद सिंह के बेटों जोरावर सिंह और फतेह सिंह के बलिदान को याद करने के लिए आज यहाँ वीर बाल दिवस का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में संबोधन के दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने क्या कहा, सुनिए।
मैं पिता दशमेश गुरु गोविंद सिंह जी और सभी गुरुओं के चरणों में भी भक्ति भाव से प्रणाम करता हूं। मैं मातृशक्ति की प्रतीक माता गुजरी के चरणों में भी अपना शीश झुकाता हूं।
अब बात वीर बाल दिवस कार्यक्रम को लेकर हो रहे विरोध की। दरअसल इस साल 9 जनवरी को गुरु गोबिंद सिंह की जयंती पर पीएम मोदी ने घोषणा की थी कि छोटे साहिबजादों की शहादत को याद करने के लिए 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस के रूप में मनाया जाएगा। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक एसजीपीसी यानी शिरोमणि गुरुद्वारा कमेटी ने वीर बाल दिवस के नाम पर कड़ा ऐतराज जताते हुए केंद्र सरकार पर सिखों के इतिहास को कमजोर करने की साजिश रचने का आरोप लगा दिया। एसजीपीसी का कहना है कि उन्होंने केंद्र से वीर बाल दिवस का नामकरण साहिबजादे शहादत दिवस करने की सिफारिश की थी, लेकिन केंद्र ने उनकी सिफारिश का जवाब नहीं दिया। इस सुर्खी के आखिर में बात आज दिल्ली से आई एक पॉलिटिकल तस्वीर की भी, जिसे लेकर सोशल मीडिया पर काफी चर्चाएं चल रही हैं। दरअसल आज राहुल गांधी ने राजीव गांधी समेत देश के कई पूर्व प्रधानमंत्रियों के समाधि स्थल पर जाकर उन्हें श्रद्धांजलि दी, लेकिन चर्चा पूर्व पीएम अटल बिहारी वाजपेयी को श्रद्धांजलि देने को लेकर हो रही है। वजह है उन्हीं की पार्टी के एक नेता गौरव पांधी, जिन्होंने कल यानी 25 दिसंबर को अटल बिहारी वाजपेयी के जन्मदिन पर उन्हें अंग्रेजों का एजेंट करार दिया था। पांधी के बयान पर विवाद होना तय हुआ था, तय था और हुआ भी यही। फिलहाल पांधी ने अपना विवादास्पद ट्वीट डिलीट कर दिया, लेकिन बीजेपी राहुल पर अटल बिहारी वाजपेयी के सम्मान का दिखावा करने का आरोप लगा रही है। तीसरी सुर्खी का संबंध कोरोना से है। 26 दिसंबर की शाम स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने इंडियन मेडिकल एसोसिएशन यानी आईएमए के साथ वर्चुअल मीटिंग की। मीटिंग के दौरान स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि जहां तक अलर्ट पर रहना और मास्क पहनने समेत कोविड व्यवहार का पालन करना महत्वपूर्ण है, वहीं एक इन्फोडेमिक को रोकना और कोविड 19 पर केवल प्रामाणिक और सत्यापित जानकारी साझा करना भी महत्वपूर्ण है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय कोविड की रोकथाम और प्रबंधन के अलग-अलग पहलुओं पर जानकारी साझा करता रहा है। मैं सभी से केवल सत्यापित जानकारी तक पहुंचने और साझा करने का आग्रह करता हूं। उनके कहने का सीधा मतलब यही है, कोविड पर किसी भी तरह की अफवाह को फैलने नहीं देना है। चीन में कोविड के नए वेरिएंट से मची तबाही के बाद पीएम मोदी भी 25 दिसंबर को मन की बात कार्यक्रम में लोगों से सतर्क रहने को कह चुके हैं।
अगली सुर्खी गुजरात से जुड़ी है। भारत पाकिस्तान समुद्री सीमा के पास कोस्ट गार्ड और गुजरात एटीएस को सर्च ऑपरेशन के दौरान बड़ी सफलता मिली। गश्ती के वक्त पाकिस्तान की अल सोहेली नाम की मछली पकड़ने वाली जब जहाज की तलाशी ली गई, जिसमें 300 करोड़ रुपए कीमत वाली 40 किलो ड्रग्स पकड़ी गई, साथ में 10 पिस्तौल भी बरामद हुई। ये पहली बार है जब ड्रग्स के साथ हथियार भी पकड़े गए। बोट के साथ 10 पाकिस्तानी नागरिकों को गिरफ्तार किया गया। एटीएस की टीम उन्हें आगे की जांच के लिए द्वारका जिले के ओखा बंदरगाह पर ले गई। ये जानकारी खुद इंडियन कोस्ट गार्ड की टीम ने ट्वीट कर आज यानी 26 दिसंबर की शाम सवा छह बजे साझा की। अगली सुर्खी actress Tunisha Sharma suicide case से जुड़ी है। 24 दिसंबर को तुनिशा की आत्महत्या की खबर सामने आई। इसके बाद तुनिशा को आत्महत्या के लिए उकसाने के आरोप में उनके को स्टार और एक्स बॉयफ्रेंड शीजान की गिरफ्तारी हुई। इस केस के बारे में शुरू से ही तमाम तरह के कयास लगाए जा रहे थे। इस बीच महाराष्ट्र की शिंदे सरकार में मंत्री गिरीश महाजन के एक बयान ने मामले को दूसरा एंगल दिया। सुनिए।
अभी अभी बात सामने है कि तनिष्का शर्मा की जो मौत है वो लव जिहाद का ही एक मसला है। मुझे लगता है इसकी पूरी जांच होनी चाहिए। पर दिन हम लोग देख रहे हैं कि ये ऐसे जो मामले हैं वो बढ़ रहे हैं। मुझे लगता है इसके लिए इसीलिए इसके खिलाफ सख्त से सख्त कानून लाना चाहिए और हम उसके ऊपर विचार कर रहे हैं।
महाराष्ट्र बीजेपी के कई नेता भी तुनिशा की खुदकुशी को लव जिहाद से जोड़ चुके हैं। इस पर कांग्रेसी नेताओं ने आपत्ति भी जताई है। पुलिस का कहना है कि शीजान से ब्रेकअप के बाद तुनिशा काफी तनाव में थी, इसी के चलते उसने आत्महत्या की। अब तक की जांच में लव जिहाद का कोई एंगल भी सामने नहीं आया है। फिलहाल तुनिशा की मां ने आरोपी शीजान के खिलाफ क्या गंभीर आरोप लगाए हैं, सुनिए।
मैं सबको, आप सब मीडिया वालों को ये बताना चाहती हूँ कि शीज़ान ने टुनिशा को धोखा दिया, उसके साथ पहले रिलेशनशिप बनाया, शादी का वादा करके फिर उसने टुनिशा से ब्रेकअप किया और उसका पहले किसी लड़की के साथ इन्वॉल्वमेंट थी, उसके बावजूद भी टुनिशा को उसने इन्वॉल्व रखा अपने साथ, तीन चार महीने उसको यूज किया। बस मैं इतना कहना चाह रही हूँ कि इसको सजा मिलनी चाहिए, शीज़ान को नहीं छोड़ना। मेरा बच्चा गया है, बस बाकी मीडिया बहुत कोऑपरेट कर रही है, मैं तहे दिल से शुक्रिया कर, करती हूँ मीडिया का।
तुनिशा की मां ने आरोपी शीजान खान को सख्त सजा देने की मांग की। शीजान 28 दिसंबर तक पुलिस की रिमांड पर है। आज तक न्यूज़ चैनल के सूत्रों के मुताबिक आज 26 दिसंबर को पूछताछ के दौरान शीजान ने पुलिस को बताया कि तुनिशा ने कुछ दिनों पहले भी आत्महत्या की कोशिश की थी। इस बारे में उसने तुनिशा की मां से बात भी की थी। फिलहाल पूछताछ और जांच जारी है। ये था आज का Lallantop Show. उम्मीद है कल फिर मुलाकात होगी। शुक्रिया, शुभ रात्रि। अपना और अपनों का खूब ख्याल रखिए।
अगर कंपटीशन की कर रहे हैं कड़क तैयारी तो आपकी है बारी। मौके पर दिखाइए ज्ञान, मौके पर जीतिए इनाम। बस सोमवार से शुक्रवार रात नौ बजे Lallantop क्विज खेलने का करना है काम।